Friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर 33, 3 तारीख के बेटा इंग्लिश सब्जेक्ट की और सिक्स्थ क्लास के बच्चों के लिए, जिसमें हमारी पोयम वोकेशन थी जो बेटा उसी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आंसर करेंगे। तो देखो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट बेटा क्या है, read the poem and complete the given lines from the poem. ठीक है, तो बेटा हमें बोला गया हमें पोयम पूरी पढ़नी है, तो आप अपनी बुक से भी पढ़ सकते हो और नहीं तो मैं आपको यहाँ पर दिखा दूंगी। ठीक है, फिर उसमें से हमें क्या करना है, जो लाइंस दी गई हैं उनको कंप्लीट करना है। ओके, तो ये 3 लाइन दी गई हैं, I wish I were a hawker और I wish I were a gardener. ठीक है, और I wish I were a watchman. तो बेटा इसके लिए हमें पहले पोएम पता होनी चाहिए। तो देखो पोएम बेटा क्या है, हमारी पोएम थी यहाँ पर, 1 मिनट बेटा, 1 मिनट। तो देखो बेटा यहाँ पर हमारी पोएम दी गई है ये आई वर ए होकर। ठीक है, तो यहाँ पर हमारी ये रही वो लाइन बेटा जिसको हमने लिखना है, I wish I were a hawker. फिर लिखोगे spending my day in the road crying bangles crystal bangles. ठीक है, तो आपको ये यहाँ पर पूरी करनी है। तो आप क्या लिखोगे, I wish I were a hawker spending, फिर लिखोगे spending my day, my day in, day in the road crying bangles crystal bangle. ठीक है, चाहे तो आप ऊपर से देखकर भी लिख सकते हो बेटा, अगर राइटिंग किसी को समझ नहीं आती है मेरी, कुछ बच्चे बोलते हैं। फिर बेटा बोला I wish I were a gardener. ठीक है, तो अगर वो गार्डनर होगा बेटा तो आपको ये लिख लेना है। अब मैं दूसरा लिख रही हूँ, तो देखो यहाँ पर ये रहा बेटा वो, I wish I were a gardener digging away at the garden with nobody to stop me from the digging. तो आप लिखोगे digging away at the garden with nobody to stop me from digging, ठीक है। तो ये आपको इस वाले में लिख देना है। उसके बाद बेटा नेक्स्ट हमारा क्या है, नेक्स्ट है हमारा I wish I were a watchman, ठीक है। तो यहाँ पर ये है बेटा वो आपका I wish I were a watchman walking the street all night chasing the shadow with my lantern, ठीक है। तो आप यहाँ पर लिखोगे वॉचमैन वॉकिंग, आपको यहाँ से पूरा लिखना है, वॉकिंग, वन मिनट ये स्पेलिंग में, walking the street all night chasing the shadow with my lantern, ठीक है। ये आप यहाँ पे लिख दोगे बेटा। तो इतना आपको इसमें लिख देना है। तो ये तीनों पोएम के जो स्टेंजा के पैराग्राफ थे वो हमने लिख लिए। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है बेटा, हम वो करेंगे। तो देखो नेक्स्ट बोला गया है बेटा आपको कि let us try to complete the following sentences in our own, मतलब कि अब आपको खुद से बेटा इन स्टेंजास को, मतलब कि सेंटेंस को कंप्लीट करना है। If I were a soldier, यदि मैं सोल्जर होता या होती, ठीक है। यदि मैं सोल्जर या सोल्जर होता तो बेटा क्या करते आप, अपनी देश की सेवा कर, देश की सेवा करते, देश की रक्षा करते। तो if I were a soldier I will protect, I will protect my country, ठीक है। उसके बाद बेटा यहाँ पर क्या है, शेफ है, ठीक है, जो खाना बनाता है। If I were a chef, अगर आप बेटा शेफ होते तो क्या करते, अच्छा अच्छा खाना बनाते, अच्छे अच्छे डिलीशियस रेसिपीज़ बनाते, ठीक है। तो if I were a chef I will make my favourite dishes, ठीक है। आप कुछ और लिखना चाहते हो तो और भी लिख सकते हो। उसके बाद बेटा यहाँ पर देखो ये बच्चा क्या कर रहा है, पेंटिंग कर रहा है। तो if I were an artist, अगर मैं एक आर्टिस्ट होता, कलाकार होता, तो मैं बहुत सुंदर सुंदर क्या बनाता, पेंटिंग बनाता। If I were an artist I will make beautiful painting. ठीक है, if I were an artist I will make beautiful paintings. Okay, अब बेटा देखो हम नेक्स्ट करेंगे, ये आपको लिख देना है, आप और कुछ लिखना चाहते हो तो और कुछ भी लिख देना। नेक्स्ट हमसे पूछा गया है यहाँ पर, read the stanza from the poem and list out the verbs in the space provided. आपको ये स्टेंजा पढ़ना है, इसमें जो वर्ब आई हैं उनको आपको सेलेक्ट करके यहाँ पर लिखना है इस कॉलम में। तो देखो, when at the four in the afternoon I come, यहाँ पर बेटा ये क्या है आपकी वर्ब है, बैक फ्रॉम द स्कूल। ठीक है, I can see, सी बेटा ओके, सी माने देखना, कम माने आना, तो I can see through the gate, तो मैंने क्या देखा, मैं देख सकता था गेट से बाहर, ऑफ द हाउस, हाउस के। द गार्डनर डिगिंग, डिगिंग बेटा किसकी फॉर्म है ये, डिग की। ठीक है, तो आप चाहे तो इसको पूरा भी लिख सकते हो या नहीं तो सिंपल फर्स्ट फॉर्म भी, तो हम पूरी लिख देते हैं यहाँ पर। डिगिंग भी क्या एक वर्ब है। द ग्राउंड, तो गार्ड माली जो क्या करता, ग्राउंड को खोद रहा था। He does what he likes, तो यहाँ पर लाइक्स भी बेटा क्या है, वर्ब है। ठीक है, likes. With his spade he soils, यहाँ पर सोइल्स भी बेटा क्या है, वर्ब है। His clothes with dust nobody takes, takes भी बेटा यहाँ पर क्या है, वर्ब। ठीक है, him to task if he gets, gets भी बेटा यहाँ पर क्या हो गई, वर्ब्स हो गई। मैं एज it is लिख रही हूँ, नहीं तो यहाँ से गेट निकलता, यहाँ से टेक निकलता, ठीक है, और यहाँ से डिग निकलता। बेक्ड, बेक्ड भी क्या है बेटा, एक वर्ब है। इन दी सन और गेट्स वेट, ठीक है, और गीला हो जाता। I wish I were a gardener digging away at the garden with nobody to stop me. ठीक है, स्टॉप भी क्या है बेटा यहाँ पर, वर्ब है। डिगिंग हम पहले ही लिख चुके हैं, तो ये हमने इतनी सारी लिख दी है। और बेटा इनकी जो सिंपल फॉर्म है वो भी मैं आपको बता देती हूँ अलग कलर से। बेक्ड की क्या होगी, बेक फर्स्ट फॉर्म, गेट्स में से गेट, लाइक्स में से लाइक, सोइल्स में से सोइल, सोइल माने मिट्टी भी होता है बेटा, टेक्स में से टेक। ये तो हमने उसके साथ कुछ लगा रखे हेल्पिंग, जैसे कि हम सेकंड फॉर्म ले लेते हैं या कहीं पर ऐसी I S लगा के उसको प्लूरल या सिंगुलर बना देते हैं। ठीक है, मतलब कि टेंस की चेंज, टेंस चेंज कर देते हैं बेटा उनका। डिगिंग में डिग, ओके, बाकी तो सारी सेम है, सिंपल है। तो ये थी बेटा आपकी आज की वर्कशीट। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आई होगी। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। इस वीडियो में बेटा इतने, अपना नेक्स्ट टॉपिक जो होगा हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.